तो बच्चों, अभी हमने धान के खेत का उदाहरण देखा और धान के खेत में एक खाद्य जाल हमने देखा और खाद्य जाल में आपने बहुत सारी खाद्य श्रृंखलाएँ छांट कर निकाली होगी। अब इस खाद्य श्रृंखला को जब आपने देखा तो हर खाद्य श्रृंखला जो है वो पौधों से शुरू हो रही है, मतलब उत्पादक से शुरू हो रही है। तो पौधे उत्पादक जो अपना भोजन स्वयं बना रहे हैं, ये कौन से पोषक स्तर पर आ जाएँगे? ये प्रथम पोषक स्तर पर आ जाएँगे। क्यों? क्योंकि इन पौधों पे ही बाकी जीव निर्भर है पोषण के लिए। तो प्रथम पोषक स्तर पर हमेशा रखा जाता है उत्पादक को। अगर ऐसा प्रश्न भी आता है परीक्षा में तो आप हमेशा याद रखिएगा कि प्रथम पोषक स्तर पर हम किसको रख रहे हैं? उत्पादक को, मतलब हरे पेड़ पौधों को। अब पेड़ पौधों से जो भोजन प्राप्त कर रहा है वो हो गया प्राथमिक उपभोक्ता। तो प्राथमिक उपभोक्ता हो जाएँगे द्वितीय पोषक स्तर पर। द्वितीय उपभोक्ता जो कि प्राथमिक उपभोक्ता का निर्भर है, तो ये द्वितीय उपभोक्ता आ जाएँगे तृतीय पोषक स्तर पर। उसके बाद तृतीय उपभोक्ता जो कि द्वितीय उपभोक्ता पर निर्भर है पोषण के लिए, तो तृतीय उपभोक्ता आ जाएँगे चतुर्थ पोषक स्तर पर। और सबसे लास्ट में है चतुर्थ उपभोक्ता या सर्वोच्च कंज्यूमर हम कह सकते हैं, टॉप कंज्यूमर जिसे कह सकते हैं, सर्वोच्च उपभोक्ता, ये आ जाएँगे पंचम पोषक स्तर पर। तो प्रत्येक पोषण स्तर पर हम देख रहे हैं कि जीवों के बीच में भोजन के लिए निर्भरता है। एक पोषक स्तर के जीव दूसरे पोषक स्तर के जीवों पर निर्भर है, किस लिए? भोजन प्राप्त करने के लिए। और प्राय ये देखा जाता है कि संसाधनों को प्राप्त करने के लिए इन जीवों के बीच में काफ़ी प्रतिस्पर्धा होती है। प्रतिस्पर्धा इसलिए होती है कि जिन जीवों को भोजन मिल जाता है वो जीवित रह पाते हैं और जिनको नहीं मिलता है वो मर जाते हैं। इसलिए हर जीव संसार में जीवित रहना चाहता है और संसाधनों के लिए इन जीवों के बीच में काफ़ी प्रतिस्पर्धा होती है। इस प्रकार से यहाँ पर आप एक चित्र देखिए। इस चित्र में आप देख रहे हैं कि प्रथम पोषक स्तर पर उत्पादक है, प्लांट्स है, जिसको हम कह रहे हैं उत्पादक प्लांट्स प्रथम पोषक स्तर पर रखा गया है। इन उत्पादकों को खाने वाले जो जीव है वो है शाकाहारी जीव, जो कि है द्वितीय पोषक स्तर पर। शाकाहारी जीव को खाने वाले जीव जो है वो है मांसाहारी जीव, जिनको रखा गया है तृतीय पोषक स्तर पर।
और आप एरो देख रहे हैं, अपमार्जक और अपघटक। और ये अपमार्जक और अपघटक जो होते हैं, हर पोषक स्तर पर कार्य करते हैं। मतलब अगर उत्पादक मतलब पेड़ पौधे अगर मृत हो जाते हैं तो यहाँ पर भी अपघटक और अपमार्जक कार्य करेंगे, उनके शरीर से पोषक प्राप्त करेंगे। अगर द्वितीय पोषक स्तर पर उपस्थित अगर शाकाहारी जीव मृत हो जाता है तो उसके शरीर से भी अपमार्जक और अपघटक पोषण प्राप्त करेंगे। और मांसाहारी जीव भी अगर मृत हो जाता है तो उनके शरीर से भी अपमार्जक और अपघटक पोषण प्राप्त करेंगे। तो अपघटक और अपमार्जक क्या कर रहे हैं? प्रत्येक स्तर पर कार्य कर रहे हैं, मतलब जीवों के शरीर को अपघटित कर रहे हैं, अपघटन का कार्य कर रहे हैं। और जब जीव का शरीर अपघटित हो जाता है, पुनः वो मिट्टी में मिल जाता है और पेड़ पौधे पुनः <clears throat> इन जो जीव है, जो खाद में परिवर्तित हो जाते हैं, जो जीवों के शरीर है, उनसे अपना पोषण प्राप्त करके फिर से पेड़ पौधे अपना भोजन बनाते हैं। तो ये जो चक्र है ये चलते रहता है। और इस प्रकार से हर पोषक स्तर पर जो जीव है भोजन के लिए दूसरे पोषक स्तर के जीव से पोषण प्राप्त करता है और इस प्रकार से अपना जीवन यापन करता है। एक प्रश्न और आ रहा है कि अपमार्जक और अपघटक को हम किस पोषक स्तर पर रख सकते हैं? तो क्योंकि ये हर पोषक स्तर पर कार्य करते हैं तो इन्हें हम सबसे आखिरी में, मतलब पंचम पोषक स्तर पर हम इन्हें रख सकते हैं। तो बच्चों, परीक्षा में खाद्य श्रृंखला क्या है, खाद्य जाल क्या है, ये भी पूछा जा सकता है और पूछा जाता है, और इनके बीच में क्या अंतर है ये भी परीक्षा में प्रश्न आता है। तो सबसे पहले हम खाद्य श्रृंखला किसे कहते हैं जान लेते हैं। तो विभिन्न प्रकार के जीवों का वह रेखीय क्रम है जिसके द्वारा भोजन का संश्लेषण होने एवं खाए जाने की प्रक्रिया के फलस्वरूप ऊर्जा का प्रवाह होता है। ये इसकी परिभाषा है। अब इसको समझ लेते हैं। तो खाद्य जाल का एक उदाहरण ले लेते हैं, जैसे कि हमने लिया कि उत्पादक है पेड़ पौधे, इनको खा रहे चूहा जो कि प्राथमिक उपभोक्ता है, चूहे को खा रहे सांप जो कि द्वितीय उपभोक्ता है, और सांप को खा रहे बाज जो कि तृतीय उपभोक्ता है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, एक रेखीय क्रम आपको दिख रहा है। तो जैसे हम परिभाषा में बोल रहे हैं, विभिन्न प्रकार के जीवों का वह रेखीय क्रम है जिसके द्वारा भोजन का संश्लेषण। अब भोजन का संश्लेषण कौन करते हैं? उत्पादक करते हैं, पेड़ पौधे। पेड़ पौधों को कौन खा रहा है? शाकाहारी जीव, चूहा खा रहे हैं, ठीक है। तो खाए जाने की प्रक्रिया भी हो रही है यहाँ पर, चूहे को सांप खा रहे, सांप को बाज खा रहे।
फिर क्या हो रहा है, ऊर्जा का प्रवाह हो रहा है, मतलब उत्पादक की जो ऊर्जा है वो चूहे में जाएगी, क्योंकि चूहा उत्पादक से पोषण प्राप्त कर रहा है। इस प्रकार से ऊर्जा का प्रवाह भी क्रमिक हो रहा है, एक जीव के बाद दूसरे जीव में ऊर्जा का स्थानांतरण भी हो रहा है और इसी को हम कहते हैं खाद्य श्रृंखला। अब खाद्य जाल किसे कहते हैं? तो हम जानते हैं कि खाद्य श्रृंखलाओं से ही खाद्य जाल का निर्माण होता है। इसकी एक परिभाषा देख लेते हैं। किसी एक पारिस्थितिक तंत्र में परस्पर संबंधित खाद्य श्रृंखलाओं को एक साथ खाद्य जाल कहा जाता है। जैसे कि हमने धान के खेत का खाद्य जाल देखा था और उसमें से खाद्य श्रृंखलाएं छांट कर निकाली थी, तो खाद्य जाल में आप उसका उदाहरण भी लिख सकते हैं। बच्चों, यहाँ पर खाद्य जाल का एक चित्र आपको दिखाई दे रहा है और हम जानते हैं कि कई खाद्य श्रृंखलाएं मिलकर खाद्य जाल का निर्माण करती हैं। चलिए खाद्य जाल कैसे बनता है इसको हम देखते हैं। आपको प्रथम पोषक स्तर पर आप दिखाई दे रहे हैं घास, घास जो कि उत्पादक है और इस घास से पोषण प्राप्त करने वाले जो जीव है, जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं ग्रास हॉपर, टिड्डा है, चूहा भी है और खरगोश भी है। तो ये हो गए शाकाहारी जीव जो उत्पादक से अपना पोषण प्राप्त कर रहे हैं। प्राथमिक उपभोक्ता, इससे पोषण प्राप्त करने वाले हैं द्वितीयक उपभोक्ता। अब यहाँ पर देखिए, घास को खा रहे हैं टिड्डा, टिड्डे को खा रहे पक्षी, पक्षी को खा रहे सांप और सांप को खा रहे बाज। इसी प्रकार से यहाँ पर देखिए, घास से पोषण प्राप्त कर रहे चूहे, चूहे को खा रहे लोमड़ी। ऐसे ही घास से पोषण प्राप्त कर रहे खरगोश, खरगोश को खा रहे बाज। इसी खरगोश को बाज भी खा सकती है और इसी खरगोश को लोमड़ी भी खा सकती है। ऐसे ही चूहा जो है, चूहे को लोमड़ी भी खा सकती है, इसी चूहे को बाज भी खा सकती है, इसी को उल्लू भी खा सकते हैं। यहाँ पर आप देखिए कि जो टिड्डा है, इस टिड्डे को पक्षी तो खा ही रहे, इसको मेंढक भी खा सकती है और मेंढक, मेंढक को खा सकते उल्लू और इसी मेंढक को खा सकते हैं सांप। तो आप देख रहे हैं ना कि बहुत सारी खाद्य श्रृंखलाएं जो बन रही है और इन खाद्य श्रृंखलाओं से एक जाल का निर्माण हो रहा है। मतलब एक ही जीव को बहुत सारे दूसरे जीव ऐसे होते हैं जो खा सकते हैं और अपना पोषण प्राप्त कर सकते हैं। तो इस प्रकार से विभिन्न खाद्य श्रृंखलाओं से जो जाल का निर्माण होता है उसी को हम कहते हैं खाद्य जाल।
अब हम जानेंगे बच्चों की जो पारिस्थितिक तंत्र होता है ये कितने प्रकार का होता है। तो पारिस्थितिक तंत्र दो प्रकार का होता है, एक होता है प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र और दूसरा होता है कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र। प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र नेचुरल इकोसिस्टम, कृत्रिम आर्टिफिशियल इकोसिस्टम। इसको जानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि बच्चों परीक्षा में प्रश्न आता है, कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र के उदाहरण पूछे जाते हैं, तो आपको मालूम होना चाहिए प्राकृतिक कौन सा है और कृत्रिम कौन सा है। तो प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र हम किसे कहते हैं? ऐसा पारिस्थितिक तंत्र जो प्रकृति के द्वारा बना हुआ है, जिसमें मनुष्य का कोई लेना देना नहीं, मनुष्य में, मनुष्य ने इसमें कुछ भी आ, कार्य नहीं किया है, ये प्रकृति ने बनाया है, इसलिए हम इसे प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र कह रहे हैं। जैसे प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र भी दो प्रकार के होते हैं, एक होता है स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम, और दूसरा होता है जलीय पारिस्थितिक तंत्र एक्वेटिक इकोसिस्टम। स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र मतलब जो जमीन पर पारिस्थितिक तंत्र पाया जाता है उसको हम स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं, जैसे कि घास के मैदान, वन, मरुस्थल, ये स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र के उदाहरण हो गए। ऐसे ही जलीय पारिस्थितिक तंत्र मतलब जलीय है मतलब आप समझ गए पानी में जो पारिस्थितिक तंत्र बन रहा है वो जलीय पारिस्थितिक तंत्र। इसके भी दो प्रकार हैं, अलवणीय और लवणीय। जलीय पारिस्थितिक तंत्र को दो इसमें विभाजित किया गया है, अलवणीय और लवणीय पारिस्थितिक तंत्र। अब अलवणीय मतलब ऐसे जलीय पारिस्थितिक तंत्र जिसमें लवण नहीं पाए जाते, जैसे कि उदाहरण ले लेते हैं तालाब, नदी, झरने, झील, ऐसे जिसमें कि लवण नहीं पाए जाते, ये अलवणीय पारिस्थितिक तंत्र हो गया, जलीय पारिस्थितिक तंत्र हो गया। और लवणीय मतलब ऐसे पारिस्थितिक तंत्र जिनमें पानी में लवण पाया जाता है। समुद्र का पानी आपने देखा होगा, टेस्ट किया होगा, कैसा होता है, खारा, क्योंकि इसमें क्या पाए जाते हैं, लवण पाए जाते हैं। ऐसी लवणीय झीलें भी पाई जाती है, क्योंकि इनमें लवण पाए जाते हैं, इसलिए हम इसे लवणीय झीलें भी कहते हैं। अब अलवणीय जो जलीय पारिस्थितिक तंत्र होता है, इसको भी दो प्रकार, इसके भी दो प्रकार होते हैं, एक होता है प्रवाहित और एक होता है स्थिर। तो अलवणीय जो पानी होता है ये प्रवाहित मतलब अगर बहते रहता है पानी, जैसे कि नदी का पानी आपने देखा हो, ये बहते रहता है, तो ये कैसा हो जाएगा, प्रवाहित। और दूसरा है स्थिर मतलब ठहरा हुआ पानी, अगर ठहरा हुआ है तो वो किसमें आ जाएगा? स्थिर इसमें आ जाएगा। जैसे कि तालाब का पानी आपने देखा होगा, झील का पानी आपने देखा होगा, कैसे रहता है? ठहरा हुआ रहता है। इस प्रकार से पारिस्थितिक तंत्र का जो दूसरा टाइप है वो है कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र, और इसके उदाहरण आपको अच्छे से याद करने हैं क्योंकि ये भी परीक्षा में पूछा जाता है। अब कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र मतलब ऐसा पारिस्थितिक तंत्र जिसको मानव के द्वारा बनाया गया है, मनुष्य ने इसको बनाया है, इसका निर्माण किया है। जैसे कि आपने देखा होगा एक्वेरियम, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्वेरियम कितना सुंदर दिख रहा है और इसमें मछलियाँ आप देख रहे हैं, इसमें कुछ पेड़ पौधे भी दिख रहे हैं। तो ये आर्टिफिशियल तरीके से बनाया गया है, इसलिए हम इसे कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं। ठीक है, ऐसी कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण है खेत। खेत भी जो है वो मनुष्य के द्वारा बनाया गया है। उद्यान की बात करें, बगीचे की बात करें, तो ये भी किसने बनाया है? मनुष्य के द्वारा बनाया है। इसलिए ये सभी पारिस्थितिक तंत्र कैसे हो जाएंगे? कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र होंगे जिसको मनुष्य ने निर्माण किया है। तो बच्चों, हमने देखा कि एक पोषक स्तर के जीव पोषण के लिए, भोजन के लिए दूसरे पोषक स्तर के जीव पर निर्भर रहते हैं। तो इस प्रकार से जो ऊर्जा होती है, एक पोषक स्तर की ऊर्जा दूसरे पोषक स्तर में पहुंच रही है, लेकिन कितनी ऊर्जा एक पोषक स्तर से दूसरे पोषक स्तर पर पहुंच रही है, इसका अंदाजा हम नहीं लगा सकते। तो इसी के लिए क्या किया जाता है कि एक पोषक स्तर से दूसरे पोषक स्तर में कितने संसाधन का उपयोग हो रहा है या कि, कितना संसाधन या कितनी ऊर्जा एक स्तर से दूसरे स्तर पर जा रही है, इसका मात्रात्मक अध्ययन करने के लिए हम पारिस्थितिक पिरामिड की मदद लेते हैं, ताकि एक पारिस्थितिक तंत्र का तुलनात्मक अध्ययन हम दूसरे पारिस्थितिक तंत्र से कर सके। तो आइए बच्चों, हम जानते हैं कि ये पारिस्थितिक पिरामिड क्या होता है। तो बच्चों, आपने मिश्र के पारिस्थितिक पिरामिडों के बारे में सुना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये पिरामिड आपको दिखाई दे रहा है। इस पिरामिड को देखकर आप समझ सकते हैं कि जो इसका आधार है वो चौड़ा है और शीर्ष आप देख सकते हैं एक बिंदु के समान, या हम कह सकते हैं कि नुकीला है। तो पिरामिड जो होता है ये एक ज्यामितीय संरचना है और इस पिरामिड में चार त्रिभुजाकार पृष्ठ है और इसका आधार कैसा है? वर्गाकार है। तो पिरामिड की संरचना कैसी होती है ये तो आप समझ गए हैं। तो बच्चों, पारिस्थितिक पिरामिड जो होते हैं ये तीन प्रकार के होते हैं, जिसके बारे में हम अभी समझेंगे कि कौन-कौन से होते हैं और क्या होता है उसमें। तो सबसे पहला जो पारिस्थितिक पिरामिड है वो है जीव संख्या का पारिस्थितिक पिरामिड, जिसे हम कहते हैं पिरामिड ऑफ नंबर्स। दूसरा होता है जीवभार का पिरामिड, पिरामिड ऑफ बायोमास। तीसरा होता है ऊर्जा का पिरामिड, पिरामिड ऑफ एनर्जी।
बच्चों, जीव संख्या का जो पिरामिड बनता है वो सीधा और उल्टा दोनों प्रकार का हो सकता है। इसी प्रकार से जो जीव भार का पिरामिड होता है वो भी सीधा या उल्टा दोनों प्रकार का हो सकता है। लेकिन जब हम ऊर्जा के पिरामिड की बात करते हैं तो ये हमेशा सीधा बनता है। अब ये सीधा और उल्टा पिरामिड क्या होता है इसे हम अभी समझेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जीव संख्या के पिरामिड की। बच्चों, जब पिरामिड को, पारिस्थितिक पिरामिड को जीवों की संख्या के आधार पर बनाया जाता है तब हम उसे जीव संख्या का पिरामिड कहते हैं। तो सबसे पहले 1927 में चार्ल्स एल्टन नामक जो वैज्ञानिक थे उन्होंने एक बुक लिखी थी एनिमल इकोलॉजी, और इस बुक में उन्होंने जीव संख्या के पिरामिड की बात की थी। और उन्होंने ये बोला था कि जब जीव संख्या का पारिस्थितिक पिरामिड बनेगा तब आधार पर ऐसे जीव होंगे जो साल भर में ज़्यादा बच्चे पैदा करते हैं, और शीर्ष पर ऐसे जीव मौजूद होंगे जो बहुत कम बच्चे पैदा करते हैं साल भर में, इसलिए इसका आकार जो है वो पिरामिड के समान हो जाता है। तो उन्होंने ये कहा था कि किसी भी क्षेत्र में पारिस्थितिक तंत्र में अंत में वही प्राणी होगा जिनकी संख्या बहुत कम होगी। तो जैसे यहाँ पर आप एक उदाहरण से समझ सकते हैं, यहाँ पर आप देख रहे हैं धान के खेत, धान के खेत का पारिस्थितिक पिरामिड, इसको हम संख्या के आधार पर बनाया गया है, इसलिए हम इसे जीव संख्या का पिरामिड कह रहे हैं। और यहाँ पर आप जो पिरामिड देख रहे हैं ये सीधा पिरामिड है। हम इसे सीधा कैसे कह रहे हैं? क्योंकि आधार में ये चौड़ा है और शीर्ष पर नुकीला है। तो आधार में ये चौड़ा क्यों है? क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि उत्पादक जो है, उत्पादक की संख्या एक लाख है। तो धान के पौधे जो कि उत्पादक है इनकी सब संख्या सबसे ज़्यादा है और इन्हें प्रथम पोषक स्तर पर रखा गया है। इन पर निर्भर रहने वाले जो प्राथमिक उपभोक्ता है उनकी संख्या है एक हज़ार। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं एक हज़ार खरगोश, ठीक है। तो एक हज़ार खरगोश जो कि एक लाख धान के पौधे पर निर्भर है। इसी प्रकार से एक हज़ार खरगोश पर पोषण के लिए पचास सांप निर्भर है। तो पचास सांप क्या हो गए? द्वितीयक उपभोक्ता। अब इन द्वितीयक उपभोक्ता से पोषण प्राप्त करने वाले, इन्हें खाने वाले पांच बाज है, ठीक है। तो पांच बाज जो हो जाएंगे वो क्या हो जाएंगे? तृतीयक उपभोक्ता। तो एक पोषक स्तर की जो ऊर्जा है वो दूसरे पोषक स्तर में जा रही है। तो यहाँ पर आप संख्या देख रहे हैं, संख्या कैसे ज़्यादा से कम होती जा रही है, इसलिए हम कहते हैं कि ये जो पिरामिड बना है ये कैसा बना? सीधा बना।
तो बच्चों, ऐसी पोषक स्तर के अनुसार जीवों की संख्या का पिरामिड अगर हम एक निश्चित समय पर सभी जीवों को सम्मिलित करके अगर एक पिरामिड बनाएँ तो वो किस प्रकार से बनेगा? तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो पिरामिड बन रहा है, यहाँ पर भी उत्पादक है, प्राथमिक उपभोक्ता है, द्वितीयक उपभोक्ता है और तृतीयक उपभोक्ता है। अब इनकी संख्या पर गौर कर लेते हैं। उत्पादकों की संख्या है पंद्रह लाख। पंद्रह लाख उत्पादक पर निर्भर रहने वाले प्राथमिक उपभोक्ताओं की संख्या कितनी है? दो लाख। इसी दो लाख प्राथमिक उपभोक्ताओं पर निर्भर होने वाले द्वितीयक उपभोक्ताओं की संख्या कितनी है? नब्बे हजार। और इन्हीं नब्बे हजार से पोषण प्राप्त करने वाले तृतीयक उपभोक्ताओं की संख्या कितनी है? दस। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो संख्या है वो ज़्यादा से कम होती जा रही है, इसलिए यहाँ पर भी जो पिरामिड बना वो कैसा बना? सीधा बना। हम पिरामिड के रूप में और इस रूप में भी हम आ, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के द्वारा भी इसको हम समझ सकते हैं। अब बच्चों, इसके आधार पर हम कुछ प्रश्नों के उत्तर ढूंढने का प्रयास करेंगे। मान लिया जाए कि धान के खेत में जब धान की कटाई हो जाए तो धान की कटाई होने के बाद इस धान के पौधे पर निर्भर रहने वाले जीवों का क्या होगा? कहाँ जाएंगे वे जीव? दूसरा प्रश्न है, क्या धान की कटाई के बाद भी उतने ही जीव बचेंगे जितने धान के खेत में निर्भर थे पहले, उतने ही जीव बाद में भी रहेंगे? चलिए इन प्रश्नों का उत्तर ढूंढते हैं। जब धान की कटाई हो जाती है तब उस पर निर्भर रहने वाले जो जीव है या तो मर जाएंगे या आसपास के क्षेत्र में चले जाएंगे, क्योंकि वे जीवित रहना चाहते हैं, पोषण प्राप्त करना चाहते हैं। तो कभी-कभी क्या होता है, मानवीय क्रियाकलाप के कारण या हम कह सकते हैं कि प्राकृतिक कुछ घटनाएं ऐसी हो जाती है जिससे जो पारिस्थितिक तंत्र जिसका संतुलन बना हुआ है वो गड़बड़ा जाता है। तो मानवीय क्रियाकलाप जैसे मान लिया जाए धान की फसल को अधिक उत्पादक हो, इसके लिए मनुष्य क्या करते हैं, उन पे कीटनाशक दवाइयों का छिड़काव करते हैं। तो कीटनाशक दवाई को जब छिड़काव किया जाता है तब उस पर जीवित रहने वाला जो जीव है वो मर जाएगा, तो उन जीवों को खाने वाला दूसरे जीव को पोषण प्राप्त नहीं होगा, तो कहीं ना कहीं पारिस्थितिक संतुलन गड़बड़ हो सकता है। या प्राकृतिक आपदा अगर आ गई, बाढ़ आ गई, तो भी ये जीव क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे। तो हमारी कोशिश ये रहनी चाहिए कि हम पारिस्थितिक संतुलन जो है ये बनाए रखें, जीवों का संरक्षण हो, जीवों की सुरक्षा हो। इसके लिए आजकल क्या किया जाता है, मिश्रित फसल आ, का चलन अभी चल रहा है, जिसमें हम क्या करते हैं, जैसे मान लिया जाए धान की खेती कर रहे हैं, धान की खेती के साथ साथ हम दलहन की फसल भी उगाते हैं। तो क्या होगा, अगर धान की कटाई भी हो गई तो जो जीव है जो धान के पौधों पर निर्भर है वो दूसरे आसपास के खेत में चले जाएँगे या आसपास की फसल से अपना पोषण प्राप्त करने की कोशिश करेंगे। तो इस प्रकार से पारिस्थितिक संतुलन भी बनाए रखते हैं और जैव विविधता को भी हम बनाए रख, रखते हैं। इसके साथ साथ बच्चों मछली पालन की सलाह भी दी जाती है। तो सिंचाई के पानी के स्रोत में मछली पालन जब किया जाता है तो पानी में पनपने वाले जीवों से मछलियों को भी पोषण प्राप्त हो जाता है और इस प्रकार एक से अधिक मतलब दो पारिस्थितिक तंत्र को हम एक साथ संतुलित कर सकते हैं। तो क्या हो रहा है, यहाँ पर जैव विविधता बनी हुई है, साथ ही खेतों को प्रभावित करने वाले जो जीवों की संख्या है वो प्राकृतिक रूप से नियंत्रित भी हो रही है। तो इसी प्रभाव को समझने के लिए हम आगे और जीव संख्या के अन्य पिरामिडों पर चर्चा करते हैं। इस प्रकार पारिस्थितिक संतुलन भी बना रहता है और जैव विविधता को भी हम संरक्षित रख सकते हैं। तो जीवों की संख्या का उल्टा पिरामिड कैसे बनता है, इसको हम एक आरेख के द्वारा समझते हैं। तो यहाँ पर हम उदाहरण ले रहे हैं जंगल और पेड़ का। तो जंगल में बहुत सारे पेड़ रहते हैं और इन पेड़ों पर बहुत सारे जीव निर्भर रहते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जंगल का आरेख में जो जीवों की संख्या निकाली है, पौधों की संख्या निकाली है, वो है 200। अब इन 200 पेड़ों पर कितने जीव निर्भर है, जो प्राथमिक उपभोक्ता है उनकी संख्या दी है एक लाख पचास हजार। और इन प्राथमिक उपभोक्ताओं पर निर्भर रहने वाले द्वितीयक उपभोक्ताओं की संख्या कितनी है, बारह हजार। और इन बारह हजार द्वितीयक उपभोक्ताओं पर निर्भर रहने वाले तृतीय उपभोक्ताओं की संख्या कितनी है, बीस। तो इस प्रकार से आप देख रहे हैं कि जो पेड़ पौधे हैं इनकी संख्या कम होने के बावजूद इन पर निर्भर रहने वाले जीवों की संख्या ज़्यादा है। तो यहाँ पर जब पिरामिड बनेगा ये कैसा बनेगा, उल्टा बनेगा, मतलब आधार पर ये नुकीला रहेगा और जब ऊपर जाएँगे तो ये कैसा हो जाएगा, चौड़ा हो जाएगा। तो ये तो हुई जंगल की बात, लेकिन जब हम एक पेड़ की बात करेंगे तब क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए पेड़ का आरेख देखते हैं। तो अब हम बात करते हैं एक पेड़ पर निर्भर रहने वाले जीवों की। तो यहाँ पर पिरामिड कैसे बनेगा इसे देखते हैं। तो एक पेड़ है लेकिन एक पेड़ पर निर्भर रहने वाले जो पक्षी है इनकी संख्या बहुत ज़्यादा है, 2000 है। तो यहाँ पर आरेख में हम बता रहे हैं कि एक पेड़ पर 2000 पक्षी, इसी प्रकार से आगे हम हर पोषक स्तर पर जाएँगे और उन पर रहने वाले जीवों की संख्या देखते हैं। 2000 प्राथमिक उपभोक्ताओं पर 90 जीव निर्भर है और 90 पर 6 जीव निर्भर है। तो ये आरेख बना हुआ है, लेकिन जब हम इसका पिरामिड बनाते हैं तो ये पिरामिड उल्टा बनता है। क्यों? क्योंकि इसका जो आधार है कैसे हो गया, नुकीला हो गया।
और जब सीधा पिरामिड बनता है तो आधार कैसा होता है? चौड़ा होता है। तो आप यहाँ पर धान के खेत से पेड़ का जो पारिस्थितिक तंत्र है, पेड़ का जो पिरामिड है, इसको आप कंपेयर कर कर सकते हैं, इसकी तुलना कर सकते हैं, तो आपको समझ में आ जाएगा कि पिरामिड जो है ये सीधा भी बन सकता है और उल्टा भी बन सकता है। इसी प्रकार से अगर हम पारिस्थितिक तंत्र तालाब की बात करें तो तालाब में आ, कैसे बनेगा जीव संख्या का पिरामिड? तो चलिए यहाँ पर देखते हैं हम तालाब की जीव संख्या का पिरामिड। यहाँ नीचे आप देख रहे हैं उत्पादक। तालाब में क्या होता है? उत्पादक उपभोक्ता दोनों होते हैं, अपघटक भी होते हैं। तो उत्पादक कौन होंगे तालाब में? फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं, पादप प्लवक जिन्हें कहते हैं। ये छोटे-छोटे सूक्ष्म पौधे होते हैं और इन पौधों को खाने वाले जो जीव होते हैं वो कहलाते हैं जू प्लैंकटन, प्लवक होते हैं। इस प्रकार से फिर छोटी मछली इन जीवों को खाएगी और उसके बाद बड़ी मछली खाएगी। तब यहाँ पर आप देखिए कि उत्पादक जिसको हम कहते हैं फाइटोप्लैंक्टन, इनकी संख्या मान लीजिए दी हुई है यहाँ पर 8090। इन फाइटोप्लैंक्टन को खाने वाले जीवों की संख्या जो कहलाएँगे प्राथमिक उपभोक्ता, इनकी संख्या कितनी है? 370। अब इन 370 जू प्लैंकटन को खाने वाली होंगी छोटी-छोटी मछलियां, इनकी संख्या कितनी है? 110। और इन मछलियों पर निर्भर रहने वाली है बड़ी मछलियां जो कि है तृतीयक उपभोक्ता, इनकी संख्या कितनी है? 15। तो उत्पादक हो गए प्रथम पोषक स्तर पर, जू प्लैंकटन हो गए द्वितीय पोषक स्तर पर, फिर छोटी मछलियां हो गई तृतीय पोषक स्तर पर और बड़ी मछलियां हो गई चतुर्थ पोषक स्तर पर। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि जो जीवों की संख्या है वो आधार पर ज्यादा है और शीर्ष पर ये कम होगी। तो यहाँ पर जो तालाब का पिरामिड बनेगा जीव संख्या के आधार पर ये कैसा बनेगा? सीधा बनेगा। तो ये आपको ध्यान रखना है कि उल्टा कहाँ पर बनेगा, सीधा कहाँ पर बनेगा, इनको आपको जीवों की संख्या के आधार पर आप बता सकते हैं। तो बच्चों चलिए अब आप कुछ प्रश्नों के उत्तर ढूँढने का प्रयास करते हैं। अगर आप धान के खेत का खेत की तुलना, धान के खेत के पिरामिड की तुलना पेड़ के पिरामिड से करते हैं, तब इनमें आपको क्या अंतर दिखेगा? तो आप देखेंगे कि धान के खेत का जो पिरामिड है आधार पर चौड़ा है, जबकि एक पेड़ की हम बात कर रहे हैं तो आधार पर ये कैसा है? नुकीला। दोनों का पिरामिड जो है वो उल्टा बनता है, एक का सीधा बनता है और एक का उल्टा बनता है। अब हम बात कर रहे हैं आधार पर चौड़ा अगर रहे पिरामिड तो इसका क्या मतलब है? तो बच्चों अगर कोई पिरामिड आधार पर चौड़ा है इसका मतलब वहां पर उपस्थित जीवों की संख्या ज्यादा है।
और मान लिया जाए कि किसी पारिस्थितिक तंत्र में उत्पादकों की संख्या अगर कम हो जाए तो क्या इसका प्रभाव दूसरे पोषक स्तर पर उपस्थित जीवों पर पड़ेगा? बिल्कुल पड़ेगा। हो सकता है उनकी संख्या कम हो जाए अगर उनको भोजन या पोषण नहीं मिले तो। तो बच्चों, प्रत्येक समुदाय में जीवों की संख्या को गिनना इतना आसान नहीं रहता है। जैसे बोला जाए कि घास को गिनिए तो इतना आसान नहीं होगा हम घास को गिनेंगे। इसीलिए इसी समस्या को दूर करने के लिए क्या किया जाता है, जैव भार का पिरामिड बनाया गया है, जिसमें क्या कर रहे हैं हम, जीवों की संख्या को न गिन के जीवों का जैव भार ले रहे हैं और उसके आधार पर हम ये देख रहे हैं कि पिरामिड कैसे बनेगा। तो हमारा जो अगला पिरामिड है वो है जैव भार का पिरामिड। तो बच्चों, जैव भार का पिरामिड भी उल्टा और सीधा दोनों प्रकार का हो सकता है। तो जैव भार क्या है, हम जैव भार किसे कह रहे हैं, जिसको हम कहते हैं बायोमास। तो प्रत्येक पोषक स्तर पर मौजूद समस्त जीवों को एकत्रित कर कर शुष्क भार लिया जाता है और इसी को हम कहते हैं जैव भार। और एक एक निश्चित समय में ये जैव भार लिया जाता है और जब इसको मापा जाता है, इसको ग्राम प्रति मीटर स्क्वायर में मापा जाता है। तो आइए हम कुछ उदाहरण के द्वारा जैवभार का पिरामिड समझने का प्रयास करते हैं। तो बच्चों, जैवभार का जो पिरामिड होता है, इसका सीधा संबंध भोजन की उपलब्धता से है। मतलब जीव को जितना भोजन मिलेगा उसका जैवभार भी उतना ही होगा। अगर जीव को पोषण कम मिलेगा, भोजन कम मिलेगा, तो उसका जैवभार उतना हमको प्राप्त नहीं होगा। तो सीधा-सीधा इसका संबंध भोजन की उपलब्धता से है। तो सबसे पहले हम देखते हैं जंगल का जैवभार का पिरामिड। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जंगल का जो जैवभार का पिरामिड है, तो जंगल में जो पेड़ पौधे हैं इनका एक निश्चित समय में शुष्क भार लिया गया है, जो इस प्रकार से आया है। 1000 किलोग्राम यहाँ पर दिखाया जा रहा है, जो कि आधार पर उत्पादक उपस्थित है। इनका जैवभार कितना है, 1000 किलोग्राम। इस 1000 किलोग्राम पर निर्भर रहने वाले प्राथमिक उपभोक्ताओं का जैवभार कितना आया है, 100 किलोग्राम। ऐसे ही हम द्वितीयक उपभोक्ता की बात करेंगे तो इसका जैवभार कितना आया है, 10 किलोग्राम। और तृतीयक उपभोक्ता की बात करेंगे तो इसका जैवभार कितना आया है, 1 किलोग्राम। तो आप देख रहे हैं कि कैसे जैवभार जो है वो ज़्यादा से कम होते जा रहा है। तो यहाँ पर पिरामिड कैसा बना, जंगल का सीधा बना। आप इसका कंपैरिजन धान के खेत के पिरामिड से भी करेंगे तभी दोनों का पिरामिड कैसे बनेगा, सीधा ही बनेगा, क्योंकि उत्पादकों की जो संख्या है ज़्यादा है और उत्पादकों की संख्या ज़्यादा होने के कारण उनका जो जैवभार आया है वो भी ज़्यादा आया है। तो ये पिरामिड बन गया सीधा। चलिए हम उल्टा पिरामिड कैसे बनेगा जैवभार का, इसे जानते हैं। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं तालाब का पिरामिड।
तो जैवभार का पिरामिड तालाब में दोनों प्रकार का हो सकता है, सीधा और उल्टा। वो डिपेंड करेगा कि तालाब में किस प्रकार के जीव मौजूद है, उत्पादकों की संख्या कितनी है, उनका आकार कैसे है, छोटे हैं, बड़े हैं, किस प्रकार के जीव मौजूद है, कितनी विविधता है, इसके आधार पर पिरामिड बन सकता है। तो यहाँ पर एक हम उदाहरण ले रहे हैं तालाब का, जिसमें जो पिरामिड है वो सीधा बन रहा है। तो यहाँ पर आ, किसी पर्टिकुलर तालाब का जब पिराम संख्या निकाली गई, जैवभार निकाला गया, तो कुछ इस प्रकार से आंकड़े आए। तो उत्पादकों की जो जैवभार है वो आया है 20,810 किलोग्राम। इस 20,810 किलोग्राम पर निर्भर रहने वाले जो प्राथमिक उपभोक्ता है उनका जैविक भार है तीन हज़ार तीन सौ अड़सठ। उसके बाद है तीन सौ तिरासी किलोग्राम और उसके बाद आ रहा है 21 किलोग्राम। तो आप देख रहे हैं जैव भार जो है वो नीचे से ऊपर जाने पर कम होते जा रहा है। तो यहाँ पर जो जैवभार का पिरामिड बनेगा वो कैसा बनेगा? सीधा बनेगा। ठीक है, अब हम एक और जैवभार के पिरामिड की बात करते हैं जहाँ पर पिरामिड उल्टा भी बन सकता है। जैसे कि मैंने बताया, ये निर्भर करेगा कि उत्पादकों का भार कितना है, उत्पादकों की संख्या कितनी है। तो कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि उत्पादकों की संख्या कम हो जाती है और उन पर निर्भर रहने वाले जीवों की संख्या बढ़ जाती है। तो जैसे अगर उत्पादक, क्योंकि जो तालाब में उत्पादक पाए जाते हैं, अगर वो छोटे-छोटे सूक्ष्म है तो उनका जो जैवभार आएगा वो कम आएगा। और जो मछली से अगर उनका कंपेयर करेंगे तो मछली जो होती है आकार में बड़ी होती है, तो उनका जैवभार कैसे आएगा, ज़्यादा आएगा। तो यहाँ पर उल्टा पिरामिड कैसे बन रहा है आप देखिए। उत्पादक, उत्पादकों का जैवभार लिया गया है जो, जो आया है चार ग्राम प्रति मीटर स्क्वायर। इन पर निर्भर रहने वाले जो शाकाहारी जीव है, प्राथमिक उपभोक्ता है, उनका जैवभार आया है आठ ग्राम प्रति मीटर स्क्वायर। और इन पर रहने वाले जो मांसाहारी जीव है उनका जो भार आया है वो आया है बारह ग्राम प्रति मीटर स्क्वायर। तो आप देख रहे क्या हो रहा है कि जो जैव भार है वो नीचे से ऊपर जाने पर बढ़ रहा है। तो यहाँ पर जो पिरामिड बनेगा वो कैसे बनेगा, उल्टा बनेगा, शीर्ष पर चौड़ा और आधार में ये नुकीला, इसलिए ये पिरामिड जो बनेगा तालाब का वो उल्टा बनेगा। तो जैवभार का जो तालाब का पिरामिड है ये सीधा और उल्टा दोनों प्रकार का हो सकता है। तो बच्चों हम देख रहे हैं कि जैवभार निर्भर कर रहा है भोजन की उपलब्धता पर, और जब जो कोई जीव भोजन ग्रहण करता है तो उससे उसको क्या मिलती है, ऊर्जा मिलती है। तब एक पोषक स्तर से दूसरे पोषक स्तर पर कितनी ऊर्जा जा रही है, कितनी ऊर्जा जा सकती है, आइए इसे समझने के लिए अब हम बात करते हैं ऊर्जा के पिरामिड की।